जोहार साथियों, हेमंता बिस्व शर्मा चुनाव प्रभारी झारखंड भारतीय जनता पार्टी, साथ ही असम के मुख्यमंत्री, धुआंधार ध्रुवीकरण नेता, एनआरसी के जनक। वाह क्या बात करते हैं हेमंता बिस्व शर्मा जी, सैल्यूट है। इतना झूठ अपने जवान से इतनी आसानी से झारखंड के जनता के समक्ष कह देते हैं, जैसे लगता है रघुवर काल में आदिवासियों का पूरा बोलबाला था और और अन्य को तो कुछ मिला ही नहीं सिर्फ। अरे भैया सबको पता है, अगर आप इतने आदिवासियों के हितैषी थे तो आपकी सरकार को पिछली बार क्यों निकाली गई थी? जब आप आज क्या बात करें, घुसपैठियों पे बात कर रहे थे, भ्रष्टाचार पे बात कर रहे थे। वाह हेमंता जी क्या बोले थे आप कि मोदी जी को पता चलेगा तो वो रहने देंगे। अरे बाबा ये बातें कहाँ बोल रहे हैं आप? झारखंड की जनता इतने भी ना समझ नहीं है कि आपके लोक लुभावन को नहीं समझ पाएंगे। आप क्या कह रहे हैं कि अगर हम भारतीय जनता पार्टी में भ्रष्ट करेगा, भ्रष्टाचार होगी तो नरेंद्र मोदी जी नहीं रहने देंगे। अच्छा, क्या आपको पता नहीं है शारदा चिट फंड घोटाले में आपका नाम नहीं था? आप कांग्रेस छोड़ के बीजेपी नहीं आए हैं, तब से आप हिंदुत्ववादी के एक बड़े नेता और ब्रांड बनने के योगी जी को टक्कर देने में नहीं लगे हैं। दूसरी बात, मुकुल रॉय, शुभेंदु अधिकारी, क्या ये भ्रष्टाचारी नहीं थे? क्या इन पे भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा था? क्या ये बंगाल बीजेपी जवान है कि अपने आप को नहीं धोला धुलवाएं वॉशिंग मशीन से? बात करते हैं महाराष्ट्र में Ajit pawar पे आरोप नहीं लगा था, छगन भुजबल पे नहीं लगा था, हसन मुशर्रफ पे नहीं लगा था, और कितने ना जाने अन्य नेताएं। अरे छोड़िए दूर दराज की बातें हेमंता बिस्व शर्मा जी, अगर आपको भ्रष्टाचार पे बात करनी है तो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा जी, जो आप नरेंद्र मोदी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री के समक्ष भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किए थे, क्या उन पर भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा था? क्या उसे आप गला नहीं लगाएं? मात्र एक सीट कोल्हान में जीतने के लिए आप वो हर हद पार कर दिए और आप भ्रष्टाचार पे बोलते हैं शर्मा जी। अरे आपको तो थोड़ी सी भी लज्जा आनी चाहिए कि कैसी भाषाएं बोल रहे हैं। हुँ? क्या लगता है कि भ्रष्टाचार मुक्त है बीजेपी? हम्म? भानु प्रताप पे भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा था, अब सब पे लगा था, लेकिन ऐसे मत कहिए। अरे मोदी जी तो भ्रष्टाचार वाले को गले लगाकर नीट एंड क्लीन कर देते हैं। ये जीता जागता उसका उदाहरण आप भी है। हुँ? मैं नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। आप बोले आलमगीर आलम के खिलाफ, बहुत अच्छी बात है कि भ्रष्टाचारियों के खिलाफ बोले, बहुत अच्छी बात है।
हाँ नहीं मिलना चाहिए, एक युवा को मिलना चाहिए, ये बहुत। लेकिन भ्रष्टाचार पर तारीफ बीजेपी की मत किया कीजिए। पूरी दुनिया जानती है, पूरे भारत जानता है कि भारतीय जनता पार्टी में कितने बोरो प्लेयर है, कितने दूसरे पार्टियों के चुराए हुए प्लेयर है, ईडी और सीबीआई के दम पर दबा दबा के मांगे हुए प्लेयर है। हाँ और दूसरी बात, अगर घुसपैठ झारखंड में अगर घुसपैठ होगी तो एनआरसी लागू करेगी बीजेपी सरकार, ठीक है लागू कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। आपकी सरकार अगर आएगी तो जो करना है कीजिए। असम में कितने घुसपैठियों को आपने भगाया, असम में एनआरसी का कितना पैसा सही यूज हुआ, ये क्यों नहीं बताते? असम में कितने घुसपैठिए थे, कितने मिनी बांग्लादेश असम में भी बन गए थे, फिर तो आपने भी चिल्ला चिल्ला के, तो उसका क्या परिणाम हुआ? और रही बात झारखंड में घुसपैठिए, तो अगर झारखंड में घुसपैठ होता है तो उसका जिम्मेदार सिर्फ झारखंड क्यों है और संथाल क्यों है? झारखंड का कौन सा बॉर्डर बांग्लादेश से टच करता है, कौन सा, आप बताइए। झारखंड किन की सीमाओं से? बंगाल, बंगाल की सीमाओं से है, और बंगाल असम की सीमाओं से है, और बांग्लादेश बंगाल और असम की सीमाओं से मिलती है। तो सबसे पहला घुसपैठ कहाँ होता है? बंगाल, नहीं तो असम। तो उधर से नहीं इधर होके आते होंगे, तो घुसपैठियों पर नज़र रखने की जिम्मेदारी किन को जाती है? असम के मुख्यमंत्री आप पर जाती है, बंगाल पे जाती है। जब बंगाल पे अगर बॉर्डर पे सिक्योरिटी किन की है? केंद्र सरकार के अधीन है। आप बार बार बोलते हैं कि नहीं झारखंड ही हो, झारखंड ही हो, ऐसा कुछ नहीं है। अगर वो है तो आपकी भी जिम्मेदारी है, हो सके आपके राज्य की तरफ से भी तो आ रहे हैं। आपका सीमा बांग्लादेश की सीमा से टच करती है, बंगाल की सीमा झारखंड की कौन सी सीमा टच करती है? हम्म? केंद्र शासित प्रदेश बनाना है तो असम को बनाइए ना। हम्म? भ्रष्टाचार और घुसपैठ पर बोल बोल के आप बताइए, सरना कोड पर बात क्यों नहीं करते हैं? आप आदिवासियों को सरना कोड देने पर बात क्यों नहीं करते? उन पर ताला क्यों लग जाता है? आप असम के टी ट्राइब को आदिवासी का दर्जा कब देंगे? हाँ, उनकी कब 260 रुपया में वो खुद आपके यहाँ, आपके यहाँ मजदूरी की ज़िंदगी जी रहे। क्या उन जो झारखंड के जितने आदिवासी असम में है, क्या उनको टी ट्राइब के जगह आदिवासी का दर्जा मिला? नहीं मिला। उन, उनको, उन सच्चाई पे आप बात नहीं करेंगे, आप बात करेंगे यहाँ के माहौल को बिगाड़ने जैसी बात। ठीक है, चुनाव है, चलता है, आपकी सरकार भी बन जाए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये जहाँ पे टाइट करनी चाहिए वहाँ पे बोलिए। भ्रष्टाचार आप में भी है, सभी में है, दूध का धुला कोई राजनीतिक दल नहीं है। हम्म? तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो और क्या लगता है आपको, क्या सिर्फ jmm ही भ्रष्ट है, क्या बीजेपी में भ्रष्टाचार नहीं है, क्या कांग्रेस में नहीं है, क्या अन्य में नहीं है? आप क्या सोचते हैं? अपने कमेंट, अपना राय जरूर कमेंट बॉक्स में दें। जय झारखंड।